हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल AnjuKitchenLive में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ suji ka upma. वैसे तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन कुछ बातों का ध्यान न रखा जाए तो यह upma सॉफ्ट नहीं बनते हैं। और इसके साथ हमने एक चटनी भी बनाई है जिससे यह थाली कंप्लीट हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की यह upma बनाना स्टार्ट करते हैं। suji ka upma बनाने के लिए मैंने इधर एक कढ़ाई गर्म होने रखा है। इसमें डालेंगे 1 कप भर के सूजी। अब सूजी को लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 2 से 3 मिनट के लिए बस रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं 1 चम्मच घी डाल रही हूँ, जिससे सूजी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। और सूजी को जब रोस्ट करेंगे तो बस इसका कच्चापन निकालना है, इसे लाल होने तक फ्राई नहीं करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सूजी को भूनते हुए 2 से 3 मिनट हो गए हैं और इसे एक अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है, लेकिन इसमें कोई कलर नहीं आया है। तो बस इतना ही हमें सूजी को भूनना है, जिससे upma देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब इधर हमने वापस से कढ़ाई गर्म होने रखा है। इसमें डालेंगे 2 tbsp देसी घी। घी के जगह पे आप ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी में इसका फ्लेवर थोड़ा ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसमें हमने डाला है 15 से 20 Mungfali के दाने और इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। इसके बाद 4 से 5 काजू को हमने खोल करके डाल दिया है। अब इन सबको लो फ्लेम पे 2 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। जैसे जैसे आप फ्राई करेंगे काजू और बादाम में एक अच्छा सा कलर आने लगेगा। तो देखिए इसमें एक अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यह upma को आप अपने बच्चे को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। अब कढ़ाई में थोड़ा घी बच गया था तो उसमें डालेंगे आधा चम्मच चना का दाल और आधा चम्मच उड़द का दाल। इन सबको कुछ सेकंड के लिए पका ले, जिससे इनका कच्चापन निकल जाए। और अब यहाँ पे आधा छोटा चम्मच घिसा हुआ अदरक डालेंगे या बारीक करके भी आप डाल सकते हैं। और स्पाइसी के लिए हरी मिर्च डाल देंगे और 15 से 20 यहाँ पे कढ़ी पत्ता डाल दें। कढ़ी पत्ता से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है, तो इसे थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालें। अब यहाँ पे सब्जियाँ डालेंगे। तो हमने एक मीडियम साइज के प्याज को बारीक कर लिया था, उसे डाल देंगे और प्याज में एक अच्छा सा कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज को भूनते हुए हमें 2 से 3 मिनट हो गए हैं और प्याज में कलर भी आ गया है और प्याज बहुत ही अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं। तो अब यहाँ पे डाल देते हैं बाकी के सब्जियों को भी। आप इसमें अपने मनपसंद सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। हमने थोड़े से गाजर लिए हैं, सभी को बारीक काट ले, थोड़े से बीन्स हमने लिए हैं और स्वाद के अनुसार अब यहाँ पे नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच यहाँ पे चीनी ऐड कर देंगे। अब इन सबको 2 मिनट के लिए रोस्ट कर लें। सब्जियों को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है फ्रेंड्स, बस इसका कच्चापन निकल जाए, इसलिए हमें 2 मिनट के लिए इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए सब्जियों का कलर चेंज हो गया है और अब यहाँ पे ऐड करेंगे भुना हुआ सूजी और इसे भी सब्जियों के साथ अच्छी तरह पहले मिक्स कर लेंगे। बहुत लोग suji ka upma बनाते समय ये गलती कर देते हैं कि यहाँ पे पहले पानी डाल देते हैं, उसके बाद सूजी को डालते हैं, जिससे उस सूजी में गुठलियाँ बन जाते हैं और upma ख़राब बन जाते हैं।
तो वो खाने में ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले सूजी को सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे डालेंगे पानी। तो जितना हमने सूजी लिया है उसका डबल यहाँ पे पानी लेंगे। नॉर्मल पानी लेंगे, इसमें गर्म पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स कि जिस भी कप या बर्तन से आप सूजी माप रहे हैं उसका डबल यहाँ पे पानी लेंगे। और भुना हुआ सूजी को पहले सब्जियों के साथ अच्छी तरह मिक्स करने के बाद उसमें पानी ऐड करेंगे, तब आपका उपमा बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो इसे हमने दो मिनट के लिए कवर कर दिया था, जिसकी वजह से सूजी अच्छे से कुक हो गया है देखिए, और इसका पानी भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे डालेंगे दही। तो हमने आधा कप दही लिया है जिसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमने फ्रेश दही का इस्तेमाल किया है, इसमें ज़्यादा खट्टे दही का इस्तेमाल ना करें। अब दही को अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर लेते हैं। इस उपमा को बनाने में ना ही ज़्यादा मेहनत है और बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाते हैं। और ये इतना ज़्यादा बढ़िया बनता है कि बच्चे से बड़े तक सभी को ये बहुत पसंद आते हैं। तो यहाँ पे दही भी अच्छे से सूजी में मिक्स हो गया है। तो अब यहाँ पे डाल देते हैं भुना हुआ बादाम और काजू, और इसके साथ धनिया पत्ता डाल देंगे और थोड़ा सा यहाँ पे लेमन का जूस डाल देंगे। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि लेमन का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से उपमा में आ जाए। और अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे कवर करके थोड़ी देर के लिए छोड़ दे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे उपमा एकदम खिले खिले हो जाएंगे। तो इसके साथ खाए जाने वाले हमने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बादाम की चटनी बनाई है। अगर इसकी फुल वीडियो आपको देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए उपमा हमारा कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज की यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। Good bye.